Hello guys, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे Indian National Movement part eight. Guys previous session में हमने कवर किया था डिमांड फॉर पाकिस्तान, देन हमने डिस्कस किया Cripps mission, quit India movement और लास्ट में मैंने आपको बताया था जो बंगाल में फेमाइन आया था। अब क्विट इंडिया मूवमेंट में हमने देखा जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसका पेशेंस लेवल यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। मतलब जितने भी लीडर्स होते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, इंक्लूडिंग गांधी जी, गांधी जी का एक स्लोगन था क्विट इंडिया मूवमेंट में डू और डाई। अब होता क्या है कि वर्ल्ड वार सेकंड चल रहा होता है इस ड्यूरेशन में। पार्ट सिक्स में हमने देखा था कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो हमसे बिना पूछे हमें वर्ल्ड वार सेकंड का पार्ट बना देते हैं। इसके चलते हुए जो 28 मंथ्स का कैबिनेट मिनिस्टर का टेन्योर होता है, यहाँ पर हमें रिजाइन देखने को मिलता है 28 मंथ्स के बाद। ये मैंने आपको पार्ट सिक्स में कवर करवाया था। और वर्ल्ड वार सेकंड में जो जर्मनी है, इटली है, जापान है, इनकी पावर को देखते हुए लग रहा था कहीं ना कहीं ये पूरे वर्ल्ड पर कब्जा ना कर लें। हालांकि मैंने वर्ल्ड वार सेकंड में आपको बताया 1942 तक, और या फिर आप ऐसे समझो जब तक यूएसए पार्ट नहीं बनता वर्ल्ड वार सेकंड का, तब तक जो जर्मनी, इटली, जापान है, इनका डोमिनेंस बरकरार रहता है और लगता है कि ये पूरा का पूरा वर्ल्ड कब्जा लेंगे। इतना भयंकर ये वार होता है और सात से आठ करोड़ यहाँ पर जाने चली जाती हैं। और इंडियन नेशनल कांग्रेस को भी यही खतरा था। एक तो वर्ल्ड वार सेकंड कब खत्म होगा यही नहीं किसी को पता, क्योंकि वर्ल्ड का जो फर्स्ट वार था वो चार साल तीन महीने चला था, तो इसको लेकर यहाँ पर डाउट था। और सबसे बड़ा डाउट क्या था, हमारे यहाँ पर कौन राज कर रहा है, ब्रिटेन, और ब्रिटेन का दुश्मन कौन है, जर्मनी, इटली, जापान। और जापान हमारे बिल्कुल बॉर्डर पर आकर खड़ा हो चुका है, म्यांमार को जीत चुका है, चाइना को जीत चुका है। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस को खतरा था कहीं जापान अगर इंडिया पर अटैक करते और इसका दुश्मन ब्रिटेन है, हम लोग नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को भी फालतू में मुसीबत आएगी और जापान हमारे ऊपर रूल करना ना स्टार्ट करते, ठीक है। तो ये मेन मेन कॉज थे जिसके चलते हुए यहाँ पर क्विट इंडिया मूवमेंट आया। और सबसे बड़ा कॉज क्या था, क्रिप्स मिशन में भी डोमिनियन स्टेटस की बात करेगी। और जो Indian National Movement part six था, इसमें मैंने आपको अगस्त ऑफर बताया था, इसमें भी ब्रिटिशर्स हमें क्या कह रहे थे कि हम आपको वर्ल्ड वार सेकंड के बाद डोमिनियन स्टेटस दे देंगे। यहाँ पर अगस्त ऑफर को कंप्लीटली इंडियन नेशनल कांग्रेस ठुकरा चुकी है। फिर वही दो साल के बाद क्रिप्स मिशन में हमें देखने को मिलता है कि डोमिनियन स्टेटस के द्वारा से आ, हमारे को कहा जाता है कि डोमिनियन स्टेटस ले लो। अब डोमिनियन स्टेटस की हम डिमांड कर रहे थे 1928 के दौर में, और जवाहरलाल नेहरू जी के जो पिताजी थे उनके द्वारा एक रिपोर्ट आई थी, मोतीलाल नेहरू के द्वारा एक नेहरू रिपोर्ट थी, उसमें डोमिनियन स्टेटस की बात करी गई थी। उस टाइम तो ब्रिटिशर्स ने ऐसा कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया नहीं था। 1929 तक यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस ब्रिटिशर्स के रिस्पॉन्स की वेट करती रहती है। फिर गांधी जी यहाँ पर एक साल का अल्टीमेटम देते हैं 1929 से लेकर 1930, फिर वही कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं आता। और यहाँ पर 1930 26 जनवरी को इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से फर्स्ट इंडिपेंडेंस डे डिक्लेयर कर दिया जाता है कि अब इंडिया को डोमिनियन स्टेटस चाहिए ही नहीं। और ब्रिटिशर्स हमें क्या दे रहे थे, डोमिनियन स्टेटस। इसके चलते हुए ये क्रिप्स मिशन भी फेल हो जाता है और फिर फाइनली हमें देखने को मिलता है क्विट इंडिया मूवमेंट। और यहाँ पर हम कवर करेंगे राजा गोपालाचार्य फार्मूला, एक हम यहाँ पर जो देसाई, देसाई लियाकत पैक्ट था ये हम डिस्कस करेंगे, wavells plan डिस्कस करेंगे, और जो आईएनए जो सुभाष चंद्र बोस जी का कंट्रीब्यूशन था और जापान को लेकर जो एक यहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा क्या सिनेरियो रहता है। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसकी तरफ से ये मान लिया गया था कि वर्ल्ड वार सेकंड के बाद हमारे देश को आज़ादी मिल जाएगी, और यहाँ पर यही हुआ क्योंकि क्विट इंडिया मूवमेंट में जो मुस्लिम लीग है और जो कांग्रेस है वो एक साथ आकर ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाने पे लग जाती है, मतलब क्विट इंडिया मूवमेंट की अंग्रेजों भारत छोड़ो। अब ये दोनों जब साथ आ गई तो इन दोनों को लगा कि अब हमारा देश तो आज़ाद हो ही जाएगा, और यहाँ पर प्लानिंग इनके द्वारा स्टार्ट हो गई थी। अब आज़ादी नहीं मिली, कोई ऐसा ब्रिटिशर्स ने हमारी डिमांड नहीं मानी, लेकिन राजा गोपालाचार्य फार्मूला से हमें क्या देखने को मिला, जो CR formula भी कहा जाता है। अब सबसे बड़ी टेंशन क्या थी कि मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान डे ऑब्जर्व कर दिया 23 मार्च 1943। अब जब ये डिक्लेयर्ड हुआ तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को लगा ये तो दिक्कत आ जाएगी, हमारे देश को पार्टीशन झेलना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के एफर्ट्स होते हैं मुस्लिम लीग को किस तरह से मना लिया जाए और ये जो टू नेशन थ्योरी है ये यहाँ पर सक्सेसफुल ना हो। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से एक राजागोपालाचार्य का फार्मूला आता है और ये फार्मूला मैं आपको समझाता हूँ। 1944 मार्च में CR formula ये क्या कहता था, ये एक्चुअली में टू स्टेज में है। अभी देश को आज़ादी नहीं मिली, कोई ऐसे ब्रिटिशर्स ने हमारी डिमांड नहीं फुलफिल करी, लेकिन यहाँ पर हमें देखने को मिला कि ये मान चुके हैं कि ब्रिटिशर्स हमारे देश को छोड़कर जाएंगे। तो फर्स्ट स्टेज में ये क्या कहते हैं कि कांग्रेस एंड जो मुस्लिम लीग है ये इंडिपेंडेंस के लिए डिमांड करे। चलो ये तो कर ही रहा था क्विट इंडिया मूवमेंट में, हमने देखा कॉपरेशन दिखाना होगा और डिमांड करनी चाहिए हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। सेकंड पॉइंट इनका क्या था कि जब तक हमें इंडिपेंडेंस नहीं मिल जाती तो हम इंटरिम गवर्नमेंट जो यहाँ पर बनाई जाएगी ब्रिटिशर्स के द्वारा उसका पार्ट रहेंगे, मतलब इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों मिलकर ये इंटरिम गवर्नमेंट बनाएंगे। अभी ब्रिटिशर्स के द्वारा ये कुछ डिमांड नहीं मानेगी, ब्रिटिशर्स ने इसकी बात ही नहीं करी।
और यहाँ पर जो सेकंड स्टेज था उसमें राजा गोपालाचार्य जी ने ये रखा कि जो मुस्लिम्स हैं उनको आ, कोई ऐसा सेपरेट नेशन नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ जहाँ पर मुस्लिम आबादी है, ठीक है, वहाँ पर हम प्लेबिसाइट करेंगे। प्लेबिसाइट का मतलब होता है कि वोटिंग करवाएंगे, वहाँ के लोगों से पूछेंगे भाई आप कहाँ रहना चाहते हैं। अगर वो चाहते हैं सेपरेट रहना तो हम इंडिया में रहते हुए एक सेपरेट स्टेट दे देंगे उनको। लेकिन यहाँ पर भी कंडीशन है, जैसे टर्म्स एंड कंडीशन हमारे शोरूम्स वगैरह अगर हम जाएं कुछ भी बाय करने के लिए तो लिखा होता है, हिडन पॉलिसी होती है कंपनी की। तो मैंने आपको बताया था प्रीवियस सेशन में टर्म्स एंड कंडीशन, जो क्रिप्स मिशन आया था उसमें भी टर्म्स एंड कंडीशन थी। तो यहाँ पर भी टर्म्स एंड कंडीशन होती है CR formula में कि इंडिया यहाँ पर सेपरेट स्टेट तो दे देगा जो मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट्स हैं उनको, लेकिन हमारे पास मेनली तीन पावर रहेगी। डिफेंस की पावर इंडिया के पास रहेगी, कम्युनिकेशन की पावर इंडिया के पास रहेगी एंड कॉमर्स की पावर इंडिया के पास रहेगी। सेपरेट के लिए अगर लोग डिमांड भी कर रहे हैं तब भी, ठीक है, अगर यहाँ पर ये हो भी जाता है तब भी ये तीनों पावर किसके पास रहेंगी, इंडिया के पास रहेगी। अब ये डिमांड जाती है मुस्लिम लीग के पास। अब मुस्लिम लीग के जो लीडर होते हैं उनका नाम है मोहम्मद अली खान जिन्ना। अब जिन्ना जी को क्या चाहिए, सेपरेट नेशन, पाक साफ पाकिस्तान, मतलब जो हिंदुस्तान है उसका, जो हिंदुस्तान में जो हिंदू रहेंगे इस तरह से ये बोलते थे जिन्ना, और जो पाकिस्तान में क्या रहेंगे, जो मुस्लिम्स हैं वो पाकिस्तान में रहेंगे। तो ये तो यहाँ पर डिक्लेयर कर चुके हैं कि पाकिस्तान तो बनेगा ही बनेगा, टू नेशन थ्योरी तो यहाँ पर लगेगी लगेगी। तो ये CR formula जब जिन्ना के पास जाता है, मुस्लिम लीग के पास जाता है, तो ये CR formula के इस तरह से समझो कि CR formula के बदले में एक लेटर लिखते हैं। उस लेटर में जो जिन्ना है वो ये लिखते हैं कि हमें यहाँ पर सेपरेट नेशन चाहिए और कांग्रेस को जो हमारा ये डिमांड है, ये जो हमारा ऑफर है, ये मानना ही होगा। हालांकि ब्रिटिशर्स की तरफ से कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं आई, हमें अभी तक कोई ऐसा ब्रिटिशर्स ने नहीं कहा कि हम आपको आज़ाद कर देंगे, हम आपको यहाँ पर इंटरिम गवर्नमेंट बनाने में हेल्प करेंगे, अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन खुद से ही यहाँ पर ये चल रहा है। उसके बाद ये आइडिया का अपोज किया जाता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस कहती है नहीं, टू नेशन थ्योरी हम नहीं मानेंगे, ठीक है, हमारा जो देश है वो ज्वाइंट रहेगा और ये जो आइडिया ऑफ कॉमन सेंटर है यही रहेगा। लेकिन जिन्ना इसको रिजेक्ट कर देते हैं, oppose the idea of common state और आ, मतलब कुछ ऐसा ज्वाइन नहीं होगा। तो CR जो फार्मूला है वो यहाँ पर फेल हो जाता है। अब CR formula हमने डिस्कस किया, ठीक है, इसके मेन मेन पॉइंट्स याद रखना। उसके बाद यहाँ पर एक न्यू पैक्ट आता है, देसाई लियाकत अली पैक्ट। अब देसाई, ये इनका फुल नेम है भूला भाई देसाई, ये लीडर होते हैं कांग्रेस के सेंट्रल लेजिस्लेटिव में। लियाकत अली खान डिप्टी लीडर होते हैं मुस्लिम लीग के, ठीक है, असेंबली में। अब यहाँ पर होता है कि इनके द्वारा एक प्लान लाया जाता है। अब इस प्लान में ये क्या करते हैं कि जो इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी, अब ये बनेगी कब, जब ब्रिटिशर्स कहेंगे, ठीक है, जब भी बनेगी तो जो मेंबर्स होंगे वो इक्वल नंबर पे डिवाइड होंगे, नॉमिनेट होंगे कांग्रेस की तरफ से भी और मुस्लिम लीग की तरफ से भी। और साथ में एक सेकंड पॉइंट याद रखना, ये सेकंड पॉइंट समटाइम क्वेश्चन में आ जाता है, ट्वेंटी परसेंट सीट्स रिजर्व करी जाएंगी फॉर माइनॉरिटीज। मैं एक बार दोबारा समझा देता हूँ। यहाँ पर जो इंटरिम गवर्नमेंट बनाई जाएगी इसमें मान लो कि हंड्रेड मेंबर होंगे, ठीक है, जो नॉमिनेट करे जाएंगे। पचास यहाँ पर कांग्रेस की तरफ से होंगे, पचास यहाँ पर मुस्लिम लीग की तरफ से होगी। और ये सेकंड पॉइंट, ट्वेंटी परसेंट जो सीट्स होंगी वो रिजर्व्ड होंगी माइनॉरिटीज़ के लिए। जो देसाई लियाकत अली पैक्ट था ये भी फेल हो जाता है, इसको भी मुस्लिम लीग रिजेक्ट कर देती है, क्योंकि मुस्लिम लीग को क्या चाहिए, सेपरेट नेशन। अब यहाँ पर जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसके पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं होता, और फाइनली यहाँ पर इस ड्यूरेशन में वर्ल्ड वार सेकंड ख़त्म होने की बिल्कुल कगार पे आ जाता है, क्योंकि यूएस की जब इन्वॉल्वमेंट आती है, मैंने आपको वर्ल्ड वार सेकंड में बताया, अगर आपने अभी तक वो सेशन नहीं देखा तो आप डेली डोज के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, वर्ल्ड वार सेकंड और वर्ल्ड वार फर्स्ट आपको वहाँ पर मिल जाएगा। अब होता क्या है, वर्ल्ड वार सेकंड में 1942 के बाद जो जापान है, जर्मनी है, इटली है, ये कहीं ना कहीं हारना शुरू हो जाते हैं, मतलब इनका जो पतन है वो स्टार्ट हो जाता है। और अप्रैल में तो हमने देखा जो इटली और जो जर्मनी है इनके लीडर भी मर जाते हैं। जर्मनी के जो लीडर थे वो तो सुसाइड कर लेते हैं, इटली के लीडर को बहुत बुरी तरह से मारा जाता है, फिर इनकी बॉडी के साथ एक तरह से चीरहरण करा जाता है, मैंने आपको वर्ल्ड वार सेकंड में बताया ही है। तो ये जो कंप्लीट मेजोरिटी मतलब वर्ल्ड वार सेकंड जीतता हुआ दिखता है जो यूके वाला ग्रुप है, यूके, यूएसए, यूएसएसआर और चाइना एंड फ्रांस। अब ये ग्रुप जीत जाता है। तो यहाँ पर होता क्या है, जो यूके के प्राइम मिनिस्टर होते हैं उनका नाम होता है विंस्टन चर्चिल। अब यूके में होते हैं चुनाव, और एक पार्टी है इसका नाम है आ, लेबर पार्टी। अब लेबर पार्टी के जो लीडर होते हैं इनका नाम है एटली। एटली यहाँ पर बहुत अच्छे स्पोक पर्सन होते हैं। वो जब ये इलेक्शन की ड्यूरेशन में यहाँ पर कंपेन करते हुए बोलते हैं विंस्टन चर्चिल बहुत अच्छे इंसान हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वर्ल्ड वार जो सेकंड हम जीते हैं वो इन्हीं की बदौलत जीते हैं, लेकिन अब इंग्लैंड को ऐसा कोई वार नहीं चाहिए, मतलब जो यूके है वो यहाँ पर उसको वार नहीं झेल सकता, क्योंकि इकोनॉमिकल क्राइसिस आ जाता है। ऑब्वियसली यहाँ पर इकोनॉमिकल क्राइसिस भी देखने को मिला, बहुत लोगों ने जानें गंवा दी थी अपनी। तो इसी को देखते हुए एक सिंपथी वोट या लगा लो, या फिर आप यहाँ पर किसी ने भी प्रेडिक्ट नहीं किया होता, लेकिन एटली जीत जाते हैं। अब जब एटली जीत जाते हैं तो एक सिनेरियो डेवलप हो जाता है कि अब इंडिया को आज़ाद कर दो, अब हम अपने देश को ही संभालेंगे। और यहाँ पर एक तरह से अदर कंट्रीज का भी प्रेशर आता है यूके को कि इंडिया को आप धीरे धीरे आज़ाद कर दो। अब वेवल प्लान, जो वेवल हैं वो वैसे तो 1944, 1943 में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर एक प्लान लेकर आते हैं वेवल 1945 में। अब जून, भयंकर गर्मी, तो ये प्लान कहाँ पर रखा जाता है, शिमला में।
अब इस प्लान को ध्यान से समझिएगा। ये जो मेनली प्लान आया था ये एक तरह से जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में डेडलॉक था उसको ख़त्म करने के लिए लाया गया था, ठीक है। अब वेवल ने क्या कहा कि यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती है वाइसरॉय की, उसमें हम सभी के सभी सदस्य जितने भी मेंबर्स होंगे वो इंडिया के ही होंगे, सिर्फ वाइसरॉय को छोड़कर और कमांडर इन चीफ को छोड़कर। यहाँ पर देखो, कमांडर इन चीफ को छोड़कर और वाइसरॉय को छोड़कर जो सभी की सभी पावर्स हैं वो इंडिया को दे दी जाएगी और जितने भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मेंबर होंगे वो इंडियन ही होंगे। लेकिन यहाँ पर इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगा, जितने मुस्लिम्स होंगे उतने ही हिंदूज होंगे। अब ध्यान से मेरी बात समझिएगा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस में भी क्या है, मुस्लिम्स हैं, और जो वेवल्स प्लान को लीड कर रहे थे कांग्रेस की तरफ से उनका नाम है अब्दुल अब्दुल कलाम आजाद। लेकिन यहाँ पर बात क्या करी गई थी वेवल्स प्लान में कि मुस्लिम्स भी क्या होंगे इक्वल और हिंदूज भी क्या होंगे इक्वल। लेकिन मुस्लिम लीग क्या चाहती थी कि हमें यहाँ पर इक्वल दर्जा मिले और जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उनकी तरफ से हिंदू जाएं मुस्लिम जाएं हमें लेना देना नहीं है, क्योंकि मुस्लिम लीग में क्या थे, सारे के सारे मुस्लिम्स थे। अब यहाँ पर जो कांग्रेस है वो कहते हैं कि तुम्हारी पार्टी में थोड़ी मुस्लिम्स हैं, हम सेकुलर पार्टी हैं, हम कोई हिंदू पार्टी थोड़ी है, हमारे यहाँ पर भी मुस्लिम्स हैं, तो हमारे जो मुस्लिम्स हैं वो भी चुनकर जाएंगे। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस तो फेवर में लगती है यहाँ पर जो ये वेवल्स प्लान था। अब वेवल्स प्लान आया था ठीक जो आ, हमारे देश को आज़ादी मिलने से पहले। इसमें बात करी गई थी कि आप इंटरिम गवर्नमेंट बनाएं। अब इंटरिम गवर्नमेंट तो यहाँ पर बनते हुए दिख भी रही थी। ध्यान से समझो, सिर्फ वायसरॉय की पावर रहेगी ब्रिटिशर्स के पास और कमांडर इन चीफ, बाकी सारी पावर किस किसको दे दी गई, जो इंडिया के एग्जीक्यूटिव काउंसिल चुने जाएंगे, ठीक है। अब इस वेवल्स प्लान में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किसको हुई, मुस्लिम लीग को। मैं आपको बता ही चुका हूँ मेन पॉइंट क्या था मुस्लिम लीग का, कि यहाँ पर जो डिमांड है हम कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग को एक तरह से कंप्लीट फिफ्टी परसेंट का जो क्राइटेरिया है वो मिले, इंडियन नेशनल कांग्रेस को फिफ्टी परसेंट का मिले, इसमें हिंदू जाएं मुस्लिम जाएं क्रिश्चियन जाएं हमें लेना देना नहीं है। और इसको लेकर कांग्रेस बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाती है और कांग्रेस यहाँ से मुस्लिम लीग की जो डिमांड है उसको मानती नहीं है और इसको देखते हुए ये प्लान भी क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। अब वेवल्स प्लान भी फेल हो गया, ठीक है। यहाँ पर देखो ऑल पोर्टफोलियो एक्सेप्ट डिफेंस, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, कमांडर एंड चीफ जो वाला रहेगा, बाकी सारा इंडियंस को दे दिया जाएगा। यहाँ पर छोटी छोटी पॉलिटिकल लीडर्स आए थे शिमला में।
और अब्दुल कलाम आज़ाद रिप्रेजेंट कर रहे थे कांग्रेस को शिमला कॉन्फ्रेंस में। यहाँ शिमला की स्पेलिंग ही गलत लिखी हुई है, चलिए कोई बात नहीं, शिमला लिख लेना। इंडियन नेशनल आर्मी azad Hind Fauj, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए azad hind fauj की बारे में जब भी हम पढ़ते हैं तो हम हमें एक ही नाम याद आता है, सुभाष चंद्र बोस। लेकिन यहाँ पर जो मेन एफर्ट्स करे गए थे स्टार्टिंग में, रास बिहारी बोस, ये मैंने आपको बताया था रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में इनका बहुत बड़ा योगदान है। अब रास बिहारी बोस के द्वारा एक तरह से इंडिया का स्टैंड लिया गया था और जापान की तरफ से एक मतलब जापान को, जापान का कोऑर्डिनेशन के थ्रू करते हुए एक ऑर्गेनाइज करी गई थी इंडियन इंडिपेंडेंस लीग। ठीक है, इसमें बहुत सारे इंडियंस का सपोर्ट था जो साउथ ईस्ट एशिया में रहते थे। अब मार्च 1942 में इन्होंने एक कॉन्फ्रेंस भी करी थी टोक्यो में, जहां पर इन्होंने डिसाइड किया कि अब इंडियन नेशनल आर्मी भी बनाई जाएगी। लेकिन इंडियन नेशनल जो आर्मी थी उसको इनिशियली ऑर्गेनाइज करा गया था कैप्टन मोहन सिंह ने। अब कैप्टन मोहन सिंह कौन थे इसके बारे में ध्यान से समझिएगा। जब जापान ने म्यांमार का रीजन कब्जाया, या फिर आप ऐसे समझिए साउथ ईस्ट एरिया का जो रीजन कब्जा लिया था, ब्रिटिशर्स की तरफ से हमारी इंडियन आर्मी जाती थी। ऑब्वियसली इंडियन आर्मी किसके अंडर वर्क कर रही थी, ब्रिटिशर्स के अंडर। अब जापान ने साउथ ईस्ट एरिया जीत लिया, यहाँ पर जितनी भी हमारी इंडियन आर्मी लड़ रही थी वो हार जाती है और उसमें लीड कर रहे होते हैं कैप्टन मोहन सिंह। तो कैप्टन मोहन सिंह को प्रिजनर ऑफ वार बना दिया जाता है। मतलब हारने के बाद एक सिचुएशन आती है ना, दूसरी जो आर्मी होती है उसके जो हेड होते हैं उसको प्रिजनर ऑफ वार बना दिया जाता है। अब यहाँ पर मोहन सिंह बात रखते हैं जापान के जो लोग हैं उनके सामने कि आपका दुश्मन भी यूनाइटेड किंगडम और हमारा दुश्मन भी कौन है, यूनाइटेड किंगडम, क्यों ना हम दोनों मिलकर यूनाइटेड किंगडम का पत्ता साफ कर दें, मतलब इनको यहाँ पर हरा दें। अब जापान सपोर्ट करता है मोहन सिंह जी की, तो मोहन सिंह जो है वो आर्मी बनाते हैं, इंडियन नेशन आर्मी। ठीक है, ये इफेक्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब फर्स्ट जो इंडियन नेशनल आर्मी बनती है और इसमें फर्स्ट डिवीजन में जो देखते हैं कितने जो पर्सन यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, 16,300 मैन, और ये कब बनती है, सितंबर फर्स्ट 1942 में। अब फर्स्ट फेज में होता क्या है, मोहन सिंह पर कंप्लीटली ट्रस्ट नहीं होता जापान की आर्मी को, तो ये जो एक तरह से अलायंस होता है या फिर इंडियन नेशनल आर्मी का जो यहाँ पर यूज़ कर सकती थी जापानीज आर्मी, वो यहाँ नहीं करती। ठीक है, तो फर्स्ट फेज हम समझ के चलते हैं ये सक्सेसफुल नहीं हुआ था। अब सेकेंड फेज में क्या होता है, यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस जी इसको लीड करते हैं। अब सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, हमें पता होना चाहिए और मैंने वैसे बताया भी था। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत आते हैं, ये हम बाद में डिस्कस करते हैं।
देखिए सुभाष चंद्र बोस जी फोर्थ पोजीशन हासिल करते हैं। ये क्वेश्चन आ जाते हैं डायरेक्टली आईसीएस में, इंडियन सिविल सर्विस, और ये रिजाइन दे देते हैं 1920 में। फर्स्ट टाइम 1921 में ये जेल में जाते हैं, सी आर दास और सुभाष चंद्र बोस किस किसका यहाँ पर विरोध कर रहे होते हैं? <clears throat> जो प्रिंस ऑफ वेल्स, इनका विरोध कर रहे होते हैं। इसको देखते हुए ब्रिटिशर्स इनको जेल में डाल देते हैं। और 1924 में बंगाल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, मैं दोबारा लिख रहा हूँ यहाँ पर बंगाल म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, इसको आप कैलकटा यहाँ पर याद रख लेना, समटाइम्स डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, कैलकटा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। यहाँ इलेक्शन होते हैं, सी आर दास बनते हैं यहाँ के first mayor, first Indian mayor, और जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो यहाँ पर बनते हैं chief executive officer, CEO, chief executive officer, और ये बनते हैं फर्स्ट मेयर। अब देखो 1928 में ये first time Indian National Congress का जो कैलकाटा में सेशन होता है उसके स्पोक पर्सन होते हैं, और छोटी सी उम्र में ये अपना बहुत एक तरह से नाम कमा लेते हैं क्योंकि अच्छे ओरेटर होते हैं सुभाष चंद्र बोस। और 1930 में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस में ही रहते हुए एक पार्टी बनाते हैं अलग से, जिसका नाम है इंडियन नेशनल कांग्रेस, या फिर ऐसे समझो कांग्रेस डेमोक्रेटिक पार्टी। ये प्रमोट करते हैं जितने भी मिलिटेंट प्रोग्राम होते हैं, कांग्रेस में रहते हैं, कांग्रेस से थोड़ा सा अलग रहकर, ठीक है, क्योंकि गांधी जी किस पॉलिसी पे चलते थे, बिल्कुल शांतिपूर्वक तरीके से हम बातचीत करते हुए ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाएंगे। लेकिन जवाहरलाल नेहरू और जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो थोड़े से सोशलिस्ट विचारधारा के होते हैं, उनको होता है कि हम ब्रिटिशर्स को यहाँ से जल्दी से जल्दी भगाएं। तो यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस एक पार्टी बनाते हैं जिसका नाम है कांग्रेस डेमोक्रेटिक पार्टी। और 1931 में फर्स्ट टाइम ये प्रेसिडेंट बनते हैं ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के, all India trade union 1931। And 1935 में जब ये यूरोप जाते हैं, वहां जाकर एक बुक भी लिखते हैं, ये बुक आप लोगों ने डेफिनेटली पढ़ी होगी, the India struggle, the Indian struggle. अब इसके बाद का सिनेरियो तो मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, फिर भी बता देता हूँ। 1938 में ये फर्स्ट टाइम कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनते हैं और 1939 में ये फिर से इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर गांधी जी इस चीज़ का अपोज करते हैं।
अब गांधी जी क्यों अपोज करते हैं? क्योंकि इस ड्यूरेशन में जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो चाहते हैं कि ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हम एक तकड़ा सा रिवोल्ट करें। मैं आपको बता चुका हूँ क्योंकि वर्ल्ड वार सेकंड स्टार्ट होने वाला है, ब्रिटिशर्स हमारे को बिना पूछे हम लोगों को उसका पार्ट बना देते हैं। यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस थोड़ा सा नाराज हो जाते हैं और इंडियन नेशनल कांग्रेस को संबोधित करते हुए बोलते हैं कि हम लोगों को अब यहाँ पर एक मूवमेंट लॉन्च करना चाहिए। और इसको देखते हुए गांधी जी को लगता है कि ये गलत है, अभी ब्रिटिशर्स कमजोर हैं। अब यहाँ पर 1939 में जब बोस जी चाहते थे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के वो प्रेसिडेंट बने, लेकिन गांधी जी अपोज कर रहे हैं और गांधी जी की तरफ से एक लीडर को खड़ा करा जाता है इलेक्शन में, पटाभी सीतारमैया, और ये इलेक्शन पटाभी सीतारमैया हार जाते हैं। अब जिसके पीछे गांधी जी का हाथ हो फिर भी वो लीडर हार जाए, तो आप यहाँ पर समझ सकते हो कि जो सुभाष चंद्र बोस है उनकी कितनी यहाँ पर फैन फॉलोइंग होगी। इंडियन नेशनल कांग्रेस का इसी वजह से दो गुट बन जाते हैं और यहाँ पर खतरा होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस को कि अब दो पार्ट्स में इंडियन नेशनल कांग्रेस डिवाइड हो जाएगी। लेकिन जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं गांधी जी की, तो उनको लगता है कि यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस का टूटना ठीक नहीं है, इससे बढ़िया क्या होगा, मैं खुद ही रिजाइन दे देता हूँ। वो इंडियन नेशनल कांग्रेस में रिजाइन दे देते हैं। फिर हमें देखने को मिलता है प्रेसिडेंट बनते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और 1940 के आसपास जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी बनाते हैं। अब यहाँ से एक कंप्लीट सिनेरियो चेंज हो जाता है। सुभाष चंद्र बोस यहाँ क्या चाहते थे कि थोड़ी सी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ करके ब्रिटिशर्स को भगाया जाए, मतलब अल्टीमेटली गोल क्या है, ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाना, शांति से तो भगाना नहीं, मार मार के यहाँ से भगाना है, ठीक है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी बनती है 1940 में। 1941 में सुभाष चंद्र बोस जर्मनी जाते हैं और जर्मनी के लीडर कौन होते हैं, हिटलर, उनसे जाकर मिलते हैं। हिटलर से अच्छी खासी दोस्ती होती है इनको और हिटलर का सपोर्ट मिलता है इनको, और उसके बाद चलकर ये वापस आते हैं। अब यहाँ पर हम समझेंगे। अब देखिए सेकेंड फेज, सेकेंड जुलाई 1943, यहाँ पर जर्मन और जो जापान की सबमराइंस थी, ठीक है, इसके थ्रू यहाँ सिंगापुर ये पहुँचते हैं। जब सिंगापुर पहुंचकर ये, वहाँ पर जो इंडियन नेशनल आर्मी है उसके हेड बनते हैं, और फिर ये टोक्यो जाते हैं। जो प्राइम मिनिस्टर टोजो हैं वो डिक्लेयर करते हैं जापान की ऐसा कोई मंशा नहीं है कि वो इंडिया पर राज करे। सुभाष चंद्र बोस जी को क्लियर हो जाता है कि अब यहाँ पर हमारा ही राज होगा और हम जापान की हेल्प से ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाएंगे, ठीक है। तो इस सिनेरियो में क्या होता है कि सिंगापुर से जब रिटर्न करते हैं सुभाष चंद्र बोस 1943 में, तो सॉरी सिंगापुर में जब रिटर्न करते हैं 1943 अक्टूबर में, तो आईएनए के दो हेडक्वार्टर्स बनाते हैं, रंगून में और एक बनाते हैं सिंगापुर में। और यहाँ पर एक फेमस स्लोगन देते हैं, दिल्ली चलो। और आपने एक स्लोगन यहाँ पर सुना भी होगा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। जुलाई 6 1944 में सुभाष चंद्र बोस ब्रॉडकास्ट करते हैं आज़ाद हिंद रेडियो, और इसमें एड्रेस करते हैं जो हमारे फादर ऑफ नेशन है यहाँ पर father of nation Gandhi ji, ठीक है, फादर ऑफ नेशन कौन है हमारे? गांधी जी। अच्छा, अब यहाँ पर एक रेजिमेंट भी बनाते हैं गांधी जी के नाम से, नेहरू जी के नाम से, एंड ऑब्वियसली जो इंडियन नेशनल आर्मी होती है उसमें जो लेडीज़ ज्वाइन करती हैं उनके लिए ये एक रानी लक्ष्मीबाई या फिर झांसी की रानी रेजिमेंट बनाते हैं, झांसी की रानी लिख लीजिए। और 1944 में फाइनली जो जापान है वो इन्वेड करता है, यहाँ पर समझाता हूँ आपको, इन्वेड करता है इंडिया के जो साउथर्न स्टेट है वहाँ पर 1944 में with the help of Japan, यहाँ पर ऐसे लिख लीजिए जापान, और जो इंडियन नेशनल आर्मी है वो इन्वेड करती है कहाँ पर? इम्फाल। इम्फाल कहाँ पर है? नॉर्थर्न ईस्टर्न स्टेट में है इम्फाल, ठीक है। अब यहाँ पर जब ये इन्वेड करते हैं तो फर्स्टली तो ये एरिया जीत जाते हैं, लेकिन ब्रिटिशर्स यहाँ पर कम बैक करते हैं। फिर यहाँ पर एक हमें बैटल देखने को मिलती है, और ये बैटल का क्या नाम है? बैटल ऑफ टेनिस कोर्ट, या इसको बैटल ऑफ कोहिमा के नाम से भी जाना जाता है। अब इसको टेनिस कोर्ट क्यों कहा जाता है? यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स के जो हेड होते हैं उन्हीं के ही गार्डन में एक टेनिस कोर्ट होता है, वहाँ पर ये बैटल लड़ी जाती है, बहुत ही भयंकर बैटल होती है। इसमें जो ब्रिटिशर्स होते हैं वो हरा देते हैं जापान आर्मी, जापान की आर्मी को और इंडियन नेशनल आर्मी है उनको। यहाँ पर ब्रिटिशर्स का अपर हैंड रहता है, बैटल ऑफ कोहिमा। अब देखिए इंडियन नेशनल आर्मी जब हारती है तो ऑब्वियसली इसको जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ पर जितने भी ट्रूप्स को पकड़ लेते हैं उनको सरेंडर करने के लिए बोलते हैं और उनको प्रिजनर बना देते हैं। अब इस चीज़ का विरोध करते हैं हमारे देश की जो पार्टी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब प्रिजनर बनाकर ये इनका एक एजेंडा होता है कि रेड फोर्ट में लाकर इन पर आ, मतलब कार्रवाई करी जाए। ऐसे आपने सुना होगा जो आर्मी होती है उसमें कोर्ट मार्शल होता है। तो जो ब्रिटिशर्स होते हैं वो चाहते हैं कि यहाँ पर जो आईएनए है उन्होंने हमारे साथ धोखा किया। ऑब्वियसली पहले ये किसका पार्ट होते हैं? ब्रिटिश आर्मी का। बाद में चलकर ये खुद से आर्मी बनाते हैं और ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ते हैं, और ब्रिटिशर्स का सबसे बड़ा जो दुश्मन है जापान, उसकी तरफ से लड़ते हैं या उसके साथ लड़ते हैं। तो ब्रिटिशर्स कहते हैं कि जितने भी प्रिजनर हैं इनको हम सजा देंगे। अब इंडियन नेशनल कांग्रेस को लगता है कि ये जितने भी प्रिजनर हैं, है तो इंडियंस, तो हम इनको बचाएंगे। यहाँ पर जो बड़े बड़े उस टाइम वकील होते थे, के एन काटजू, नेहरू नेहरू जी, आसफ अली, तेज बहादुर साप्रू और भालूभाई देसाई, ये कांग्रेस की तरफ से, ये कांग्रेस मतलब इनको कहती है कि आप इनका केस लड़िए और जो एक ट्रायल्स होंगे रेड कोर्ट में इनको इससे बचाइए, ठीक है। तो यहाँ पर इंडियन नेशनल जो आर्मी होते हैं उनके प्रिजनर की जो एक ट्रायल होता है फेमस रेड फोर्ट जो दिल्ली में है वहाँ पर ये ट्रायल होता है। उसमें शाह नवाज खान, गुरबख्श सिंह ढिल्लो, पी के सहगल, इनको ब्रिटिश गवर्नमेंट कोर्ट मार्शल का कोर्ट मार्शल का अनाउंस कर चुकी होती है कि इन, इनका कोर्ट मार्शल होगा, लेकिन फाइनली रोक दिया जाता है क्योंकि बहुत बढ़ चढ़कर सपोर्ट मिलता है इंडिया का, इंडियन नेशनल कांग्रेस सपोर्ट में आकर खड़ी हो जाती है, तो कोर्ट मार्शल होता नहीं है। अब यहाँ हम साथ साथ पढ़ेंगे कुछ हमें इंडियन आर्मी की तरफ से म्यूटिनी भी देखने को मिलती है। अब फर्स्ट म्यूटिनी होती है 1945 21 नवंबर, और ये जो म्यूटिनी थी इसमें होता क्या है कि जो हमारी इंडियन आर्मी है उनको लगता है कि ब्रिटिशर्स हमारी आर्मी को अगर यहाँ पर, जब मैंने आपको बताया कि कैप्चर कर लेते हैं और यहाँ पर कोर्ट मार्शल का हुक्म देते हैं, तो हमारी इंडियन आर्मी सपोर्ट में आ जाती है आईएनए के, और इसको लेकर ये रिवोल्ट होता है। अब सेकंड जो रिवोल्ट था वो बहुत इंपॉर्टेंट है, 11 फरवरी 1946। इसमें होता क्या है, राशिद अली खान को सात साल की सज़ा सुनाई जाती है। ये आर्मी में ही होते हैं राशिद अली खान। इसकी सपोर्ट में आकर आर्मी यहाँ पर रिवोल्ट कर देती है और इस रिवोल्ट में जो आम जनता है वो भी बढ़ चढ़ कर सहयोग करती है। जहाँ पर भी ब्रिटिशर्स दिख, दिखते हैं उनको पूरी तरह से कूटते हैं ये लोग, ठीक है। ये होता कहाँ पे, कैलकाटा में इनको सेंटेंस सुनाई जाती है सेवन ईयर की। तो कैलकाटा में जहाँ पर भी ब्रिटिशर्स दिखते हैं आर्मी भी इनको मार रही है और वहाँ की जो आम जनता है वो भी मार रही है, क्योंकि उस टाइम क्या होता था, आम जनता को लगता था कि अगर हम मारेंगे तो इंडियन ट्रूप्स और इंडियन आर्मी जो है वो हमें रोकेगी। अब इंडियन आर्मी और इंडियन ट्रूप्स ही मार रहे हैं तो वहाँ पर जो आम जनता है उनका गुस्सा भी बाहर आ गया, चलो लगे हाथ हम भी हाथ साफ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब थर्ड जो था रिवोल्ट वो हमें देखने को मिलता है एटीन फेब नाइनटीन फोर्टी, नहीं ये मैं आपको बताता हूँ, एक नेवी का रिवोल्ट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान से समझना। अब इंडियन नेवी की तरफ से एक तो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन झेला जाता था, मतलब इंडियन नेवी जो यहाँ पर जाती थी ब्रिटिशर्स की तरफ से उनको रेशियल डिस्क्रिमिनेशन झेला जाता था, सेम सैलरी नहीं देते थे, और उसके बाद रिसेसमेंट जो रिगार्डिंग देयर पे, सैलरी नहीं दे रहे, फूड्स नहीं दे रहे, तो इसको लेकर यहाँ पर एक गुस्सा था। उसके बाद बीसी दत्त एक पर्सन थे, कमांडर थे ये रॉयल इंडियन नेवी में, इन्होंने शिप पे लिखना शुरू कर दिया क्विट इंडिया मूवमेंट। जैसे हम लोग देखते हैं ना बहुत बड़े बड़े जो म्यूजियम्स होते हैं वहाँ पर कुछ कुछ लिखा होता है, लाइक एस कि अपनी तरफ से हम लिख कर आ जाते हैं, अपना नाम लिखा लिख कर आ जाते हैं, हम लोगों को लगता है कि ये म्यूजियम हमारा हो गया। तो वहाँ पर इस तरह से ही एक देशभक्ति की भावना से जो उनकी नेवी मतलब शिप होती है उस पर क्विट इंडिया मूवमेंट लिख लेते हैं। तो यहाँ पर ब्रिटिशर्स को लगता है ये तो भाई गलत हो रहा है, तो इनको अरेस्ट कर लिया जाता है। अब अरेस्ट करके यहाँ पर इनके ऊपर कार्रवाई करनी शुरू कर दी जाती है। अब इसके चलते हुए पूरे देश में गुस्सा आ जाता है, ठीक है। अब कराची में यहाँ पर स्ट्राइक होती है, बहुत जगह यहाँ पर म्यूटिनी होनी शुरू हो जाती है। तो वल्लभ भाई पटेल जिन्ना यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, मतलब इधर से कांग्रेस की तरफ से और इधर से मुस्लिम लीग की तरफ से इस म्यूटिनी को शांत करने के लिए दोनों पर्सन जाते हैं। अब होता क्या है, यहाँ पर साथ दे रही होती है communist party of India. Communist party भी क्या चाहती है, ब्रिटिशर्स यहाँ से भागें, और ये जितनी भी म्यूटिनी होती है इसका साथ देती है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग क्या चाहती थी कि यहाँ पर शांति बनी रहे।
लेकिन अल्टीमेटली आपको मैं नेक्स्ट पार्ट में समझाऊंगा कि होता क्या है। नेक्स्ट पार्ट में हम कैबिनेट मिनिस्टर के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा चलिए, मेरा आज का एक ही सवाल आप लोगों से, सुभाष चंद्र बोस जी की डेथ कब होती है? कैसे हमें पता लगता है कि इनकी डेथ हो गई? प्लेन क्रैश होता है, आपको डेट बतानी है और एग्जैक्टली कौन सा प्लेन था, कहाँ पर इनकी डेथ डिक्लेयर कर दी गई थी, ठीक है। ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एंड गाइस पीडीएफ मिलेगी आपको हमारे Telegram Channel पर। होपफुली आपको इस सेशन में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और जो भी आपके डाउट्स होंगे वो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you so much.